हेलो गाइस, welcome है आप सभी लोगों का आज के एक न्यू वीडियो के अंदर। और आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए स्पेशल होने वाली है जो लोग चाहते हैं कि हम अपने gta san andreas के अंदर अपने जो पुराने ग्राफिक्स है उनसे बोर हो चुके हैं। लेकिन आज की ये वीडियो देखने के बाद, और अगर आप ये मोड डाउनलोड कर लेते हो और वो भी इतनी कम एमबी में, तो आपको अपनी गेम के अंदर इतना ज़्यादा चेंजेस देखने मिलेंगे जो कि आपको आपकी गेम को लाइक रियलिस्टिक ग्राफिक्स दे देंगे और आपको गेम खेलने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। सो इस वीडियो को पूरा प्रॉपर देखते रहिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूँ gta san andreas के लिए BEST RTX MOD, जो कि आपकी गेम को एक बस कुछ ही एमबी के साइज़ में मोड आता है और ये आपकी जो गेम है उसको पूरा का पूरा रियलिस्टिक कर देगा। ठीक है, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हो। अभी मैं बता दूं, मैंने ग्राफिक सेटिंग्स को थोड़ा सा लो कर रखा है, लेकिन अगर आप अपने फ़ोन में पूरा मैक्स करके, ग्राफिक्स को मैक्स करके अगर इस मोड को रन करोगे तो I am sure कि आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। ऑब्वियसली आपको थोड़ा हाई एंड डिवाइस चाहिए होगा, क्योंकि ग्राफिक्स हाई करने हैं तो लाइक अच्छा डिवाइस भी चाहिए होगा। आपके पास अगर तीन जी बी से कम का डिवाइस है तो चिंता मत करो, मैंने एक वीडियो बना रखी है how to fix lag, उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे दिख रहा होगा, वहाँ पे आप उसको जाके देख सकते हो। और जिनके फ़ोन में अगर तीन जी बी से ऊपर है तो कोई दिक्कत नहीं है, तब आप तो लाइक चला सकते हो अपने मोड को। ठीक है, एंड ये है बेसिकली क्योंकि आपको पता होगा ग्राफिक्स मोड के लिए आपको आपके पास जितना अच्छा फ़ोन है उतना ज़्यादा अच्छा सही रहता है, बट कुछ लोगों के पास अच्छा फ़ोन नहीं होता, तो इसलिए वो वाली वीडियो जाके ज़रूर देख लेना, उससे थोड़ा आपका लैग फिक्स हो जाएगा और फिर आप अपनी गेम का जो है फुल मज़ा ले सकते हो, इस मोड का भी मज़ा आराम से ले सकते हो और हर एक डिवाइस में सपोर्ट कर जाएगा, चाहे आपका एंड्रॉयड वर्जन कोई भी हो, सभी एंड्रॉयड वर्जन में वर्क करेगा। और एक और बात कि लाइक बहुत लोगों को इशू आते हैं कि हमारा G T San Andreas lite है, G T A San Andreas original है, तो उसका भी कोई इशू नहीं होने वाला। इस मोड का जो इंस्टॉलेशन होगा बहुत ही ज़्यादा सिंपल होगा और कोई ज़्यादा कोई ट्रिकी मेथड नहीं होगा, सिंपल से आपको जो है इंस्टॉल करना होगा और किस तरीके से करना है वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। सो वीडियो के साथ कंटिन्यू बने ही रहिए और आज की वीडियो काफ़ी अल्टीमेट होने वाली है उन लोगों के लिए जो आ, अपने गेम के अंदर ग्राफिक्स ऐड करना चाहते हैं। हालांकि मैंने कल एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया कि आप G T A San Andreas Android के अंदर एक बेस्ट मोड कैसे डाउनलोड कर सकते हो। वो मैं जो मोड था गेम चेंजिंग मोड था, क्योंकि उस मोड पैक के अंदर बेसिकली सब कुछ थे, all in one mod pack था वो, और आपको उसमें स्पोर्ट्स कार, स्पोर्ट्स बाइक सब कुछ आपको जो है प्रोवाइड करवाई थी मैंने।
आ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हो, आई बटन पे आपको शो हो रही होगी, ठीक है। अब बात करते हैं इस मोड के ऊपर, तो इस मोड का साइज होने वाला है बहुत ही कम, ठीक है, बहुत कम इसका साइज़ होने वाला है और आप इसको इजीली डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड का थोड़ा प्रोसेस रहता है स्टार्टिंग में, जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर है उनको आराम से लाइक इजी पता होगा किस तरीके से डाउनलोड होता है। नहीं पता तो मैंने डाउनलोड प्रोसेस की भी लिंक जो है डाउनलोड लिंक के नीचे ही डाल दी है, तो आप इजीली जो है वहाँ से जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो चलते हैं अभी इंस्टॉलेशन की ओर, इंस्टॉलेशन दिखाता हूँ। सो बेसिकली सबसे पहले आपको फाइल डाउनलोड करनी होगी, ठीक है, BEST RTX MOD नाम का। आपको डाउनलोड करने के बाद एक्सट्रैक्ट हेयर कर दो, ट्वेंटी वन एम बी का साइज होगा, ठीक है। फोल्डर आपको मिल जाएगा com dot Rockstar Games dot G T S से। सिंपल इस फोल्डर को कॉपी या कट जो करना है करो, ठीक है, बहुत सिंपल मेथड है। कॉपी कट कर लो, मैंने कट कर लिया, बैक आओ, एंड्रॉइड में जाओ, डाटा में जाओ, फिर पेस्ट कर दो, ठीक है। मैंने ऑलरेडी पेस्ट कर रखा था, लेकिन आपको यहाँ पे जो पुरानी फाइल है उसको डिलीट कर देना है, ठीक है, तब आपको नई फाइल डालनी है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपका जो आ, गेम है वो अच्छे से चल चुका है, कोई भी इशू नहीं आया है, ठीक है। और एक बात, जिनका लाइक लाइट वर्जन है G T A San Andreas के अंदर, तो वो जो है अपनी पुरानी फाइल के ऊपर ही रिप्लेस करना, वरना फिर कोई ना कोई इशू आ जाएगा आपको, ठीक है, वरना आपका गेम चलेगा नहीं फिर, ठीक है, क्योंकि G T A San Andreas lite में ओ बी बी होती नहीं है, आ, होती भी है तो बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, बाकी ज़्यादातर डाटा यूज़ करते हैं। तो उस सिचुएशन में आपको ये चीज़ करनी पड़ेगी। एंड अगर आपने ये चीज़ कर ली तो यार बहुत ही कम एम बी में आपको इतना अच्छा ग्राफिक्स मोड मिलने वाला है, जो कि मुझे लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, ठीक है। रिक्वेस्टेड वीडियो है, आ, बहुत बंदे बोल रहे थे कि ग्राफिक मोड लाओ एंड जी टी ए 5 का ग्राफिक मोड लाओ, जी टी ए 5 जैसे ग्राफिक्स चाहिए हमको। सो काफ़ी लोग बोल रहे थे। सो फाइनली यार ये वीडियो आ चुकी है एंड अब आप मोड को एंजॉय कर सकते हो। मोड का इंस्टॉलेशन मैंने दिखा दिया है और मोड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको आती है, ए टू जेड प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मैं आपको दे दूंगा ऑन कमेंट। आप मुझे कमेंट कर सकते हो, हर एक कमेंट का मैं रिप्लाई दे देता हूँ। एवरी कमेंट जो मुझे आते हैं उन सभी का मैं रिप्लाई कर देता हूँ। और कोई भी इशू अगर आपको आता है तो मुझे आप कमेंट कर सकते हो, मैं सभी के रिप्लाई दे दूंगा। सो डोंट वरी, कोई इशू नहीं आएगा। ऊपर से आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको इस मोड पैक के अंदर बेसिकली, बेसिकली इस मोड पैक में आपको कुछ ऐसे टेक्सचर्स ऐड करे गए हैं और कुछ ऐसी हेडलाइट्स ऐड करी गई है। जो रोड लाइट्स है वो भी बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूवमेंट किया गया है उसमें भी, और बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुए हैं और बहुत अच्छी लग रही है। प्लस आपको इस मोड पैक के अंदर एच डी टाइम स्टिक मिलेगी, जो कि आपकी गेम में ग्राफिक्स को बहुत ही अच्छे से प्रोड्यूस करेगी। और एक बात, यहाँ पे क्रैश का कोई सवाल नहीं है क्योंकि इसका साइज़ बहुत कम है और इसके अंदर ऐसे कोई फाइल मैंने डाली नहीं है। मैंने इसके अंदर कुछ स्क्रिप्ट फाइल ऐड करी है, ऑब्वियसली ग्राफिक मोड तो है ही, और उसके अलावा मैंने 60 एफ पी एस की फाइल तो डाल रखी है, और उसके अलावा मैंने लाइक जो छोटी मोटी स्क्रिप्ट्स होती है बेसिकली, तो वो जो है डालिए, ठीक है। एंड इससे आपका गेम कोई भी क्रैश होने नहीं वाला। सो गाइज इस तरीके से आप इस मोड को जो है अपने गेम में एंजॉय कर सकते हो। तो बेसिकली आज की वीडियो में इतना ही। अगर आप नए हो तो यार Instagram पे फॉलो करना मत भूलना, और अगर आप डिस्कॉर्ड पे फॉलो करते हो तो बहुत ही ज़्यादा आपके पास एडवांटेजेस है, क्योंकि मैं जब भी नई वीडियो डालूंगा तो वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। आ, कभी एक बार ये होता है कि यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं भेजता तो डिस्कॉर्ड जो है नोटिफिकेशन डेली भेज देता है, ठीक है। तो आप डिस्कॉर्ड ज्वाइन कर सकते हो अगर आप चाहते हो कि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास डेली जाए तो, ठीक है। तो आप डिस्कॉर्ड ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेक श्योर अपना जो रिस्पॉन्स है वो कमेंट में ज़रूर देना, and make sure to like and share and comment. And मैं मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, आगे भी शेयर ज़रूर कर देना, और नेक्स्ट वीडियो आपको किस पे चाहिए वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys. Thank you so much for watching this video and bye.